राशि मेष ओवरव्यू।
अपनी जिंदगी के विषय में आज आप कुछ रीतिबद्ध हो जाएंगे। जहां तक इस बात का सवाल है कि आपको जिंदगी से क्या चाहिए, आप कभी-कभी खुद को बहुत उलझा हुआ पाते हैं, लेकिन आज आप अपने लक्ष्यों की ओर अपना ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। अच्छा होगा कि आप अपनी जिंदगी के हर पहलू पर ध्यान दें और किसी भी अवसर को हाथ से न जाने दें।
राशि मेष रोमांस।
आज का दिन आपसी मतभेदों को भुलाकर अपने रिश्तों को कायम करने का दिन है। आप पाएंगे कि आज हालात समाप्ति के दौर पर हैं। ये परिस्थितियां ग्रह नक्षत्रों के अनुसार बदली हैं। अपनी सोच को सकारात्मक रखते हुए सावधानी पूर्वक निर्णय लें।
राशि मेष करियर।
काम करते समय आपको अपनी भावनाओं को नियंत्रण में रखने की कोशिश करनी चाहिए। गुस्से में आप कुछ गलत निर्णय भी ले सकते हैं। अधिकारियों की उम्मीद पर खरा उतरने के लिए आपको और मेहनत से काम करना चाहिए। अगर आप पूरी मेहनत व गंभीरता से काम करें तो दिन आपका होगा।
राशि मेष फाइनेंस।
आज आपको अप्रत्याशित धन की प्राप्ति होगी। ये अस्थायी बाहरी आमदनी नकद के रूप में हो सकती है। ये प्रोत्साहन राशि हो सकती है अथवा ये कोई नई योजना हो सकती है जिससे धन की प्राप्ति हो सकती है। इसमें आपका भाग्य भी शामिल हो सकता है या कोई खेल हो सकता है अथवा ये कोई पैतृक संपत्ति हो सकती है। इस संपत्ति को प्राप्त करें तथा इसे किसी बैंक में जमा कर दें ताकि निकट भविष्य में आर्थिक तंगी का सामना न करना पड़े।
राशि मेष हेल्थ।
आज आप अपने खाने पर बहुत ध्यान देंगे। आपको ख्याल रखना होगा कि जो भी भोजन आप चुनें उसका आपकी सेहत पर क्या फर्क पड़ेगा और कौन सी चीज खाने से आपको ताकत आएगी। व्यायाम को अपने दिलो दिमाग में बसा लें और योग और ध्यान को भी जिंदगी का हिस्सा बनाएं।
राशि वृष ओवरव्यू।
करीबी दोस्त आज आपकी मदद को आगे आएंगे और आपको खुश भी रखेंगे। अपने रिश्तों को और मजबूत बनाने के लिए आपने बहुत मेहनत की है और आपकी मेहनत रंग लाई है। ये दिन खूब मौज मस्ती करने का है क्योंकि आपका मित्र भी आपके साथ है।
राशि वृष रोमांस।
अकेले लोग आज पारिवारिक कार्यक्रम में किसी रोचक व्यक्ति से मिल सकते हैं। वो दूसरे पक्ष के मेहमान या अजनबी भी हो सकते हैं। चूंकि आप सबसे अच्छे पार्टनर की तलाश में हैं, इसलिए थोड़ा भीड़ भाड़ से हटकर बातचीत करने की कोशिश करें।
राशि वृष करियर।
इस समय काम की मांग के अनुसार आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है। इस समय आपका करियर व कार्य क्षेत्र बदल रहा है, इसलिए आपको पूरी मेहनत से काम करना चाहिए। इसलिए अपने क्षेत्र में हो रहे बदलावों को समझने के लिए आपको कुछ समय लगाना ही चाहिए।
आप इस मामले में जितना समय लगाएँगे, आने वाले समय में आपको उतना ही लाभ होगा।
राशि वृष फाइनेंस।
अचल संपत्तियों से जुड़े व्यावसायिक निवेश व्यर्थ नहीं जाते। अब उचित समय आ गया है जब आप अपने पारिवारिक भूखंड को सही ढंग से बेच दें, क्योंकि यदि आप उचित खरीदार का चुनाव कर लें तो ये आपके लिए एक बड़े लाभ का स्रोत बन सकता है। यदि आपकी नज़र में सही ज़मीन का टुकड़ा बिकने योग्य है तो आप समय व्यर्थ किए बिना उसे खरीद लें। इस समय आप किसी अच्छे सौदे में अपना निवेश कर सकते हैं।
राशि वृष हेल्थ।
आज बिना किसी परेशानी के आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, इसलिए आप बिना किसी कारण व्यायाम करना ना छोड़ें। ध्यान रखें कि आप व्यायाम रोज करें और खाने पीने का ध्यान रखें ताकि आपका वज़न कम रहे और आप स्वस्थ रहें। आप स्वास्थ्य को लेकर संत आप स्वास्थ्य को लेकर संतुष्ट ना हो जाएँ, क्योंकि घटाया हुआ वज़न फिर से बढ़ भी सकता है।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
क्या आपने कभी सोचा है कि आपके घर में इतने झगड़े क्यों होते हैं? शायद आपको ही अपने गुस्से पर काबू रखने की ज़रूरत है। अगर आप और सकारात्मक और सहन शक्ति वाले व्यक्ति बन जाएँ, तो आप अपने घर में खुशनुमा माहौल पैदा कर पाएँगे। याद रहे, गलती हर इंसान से होती है, कोई भी संपूर्ण नहीं होता। अपने परिजनों के साथ इज़्ज़त से पेश आएँ, परिणाम स्वरूप वो भी आपके साथ वैसा ही व्यवहार करेंगे।
राशि मिथुन रोमांस।
आज आप ऐसे अजनबी से मिलेंगे जो आपसे काफ़ी दूर रहता है। इसका मतलब है कि आज आप इंटरनेट पर व्यस्त रहेंगे। आप उससे किसी दोस्त के माध्यम से मिल सकते हैं या वो आपके इलाके में घूमने आ सकते हैं। कुछ भी हो, आज आपके लिए खुशी का दिन है, आनंद करें।
राशि मिथुन करियर।
निजी क्षेत्र में आज उन्नति का माहौल दिखाई देगा। यदि आप अपने काम से बाहर आना चाहते हैं तो आज के दिन कोई अच्छी खबर व आर्थिक लाभ की बात हो सकती है। इस सकारात्मक विकास का भरपूर लाभ उठाएँ।
राशि मिथुन फाइनेंस।
जो कपड़ा या हस्तशिल्प संबंधित काम करते हैं, वे अपने काम व आय में एक विकास देखेंगे। हाथ से बनी चीज़ों में इस समय एक उछाल देखने को मिलेगा, जो आपके व्यापार में दिखेगा। इस बात का ध्यान रखें कि आप अपने हस्तशिल्प का प्रचार अच्छी तरह से करें, इससे आपको अत्यधिक मुनाफा होगा।
राशि मिथुन हेल्थ।
अगर आपको ब्लड प्रेशर से संबंधित कोई परेशानी है तो आज आप पाएँगे कि आपकी ये परेशानी काफ़ी हद तक ठीक हो रही है। आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी, मगर अपने खान पान और कसरत पर अवश्य ध्यान दें। इसका परिणाम आपके लिए लाभकारी होगा। अगर आपका वज़न अचानक बढ़ रहा है तो आज वो दिन है जब आपको इस समस्या पर विचार करना होगा।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आप अपनी पुरानी दिनचर्या में कुछ नयापन लाने की कोशिश करेंगे। क्यों ना उस रुचि की ओर ध्यान दिया जाए जिसे आप बहुत समय से करना चाह रहे थे। आज अपनी बोरियत से बाहर निकलकर कुछ ऐसा करें जिसकी कभी किसी ने आपसे अपेक्षा भी नहीं की थी।
हँसी मज़ाक आज आपके परिवारजनों व मित्रों के जीवन को खुशियों से भर देगा।
राशि कर्क रोमांस।
आज आपको अपने प्रेमी से एक तोहफा मिलेगा, जो आपको हैरानी में डालेगा। वो प्रेमी हाल में की गई सफलता के लिए आपका प्रशंसक रहा है। आप उसकी कृतज्ञता से हैरान होंगे। आप दोनों एक दूसरे के लिए गर्मजोशी महसूस करेंगे। अगर आज आप कोशिश करें तो ये रिश्ता सफल हो सकता है। इसका आनंद लें।
राशि कर्क करियर।
आप में से कुछ लोग अपने शहर से बाहर जाकर काम करना चाहते हैं। अपने दिमाग से इस विचार को निकाल दें, क्योंकि अभी आप जहाँ काम कर रहे हैं, वहीं आपको बहुत संतुष्टि मिलेगी। कभी-कभी अपने ही देश में रहकर थोड़ा पैसा कमाना और संतुष्ट रहना विदेश में रहकर ज़्यादा पैसा कमाने और परेशान रहने से ज़्यादा अच्छा होता है। वैसे भी आपके विदेश जाने के कोई संकेत नहीं हैं।
राशि कर्क फाइनेंस।
विद्यार्थियों के लिए खर्चीले दिन आने वाले हैं। आपकी फ़ीस तो नहीं बढ़ेगी, लेकिन आपने कुछ कोचिंग क्लासेस लगा रखे हैं जो महँगे हैं। इसलिए कड़ी मेहनत करें ताकि आप अपने परिणाम से साबित कर सकें कि आपने अपनी पढ़ाई पर जो खर्च किया वह बर्बाद नहीं गया।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आप सकारात्मक सोच के साथ रहेंगे और सारी नकारात्मक सोच गायब हो जाएगी। लोग आपकी सुंदरता की तारीफ़ करेंगे। असल में ये आपकी अंदरूनी खूबसूरती और आत्मविश्वास है जो झलक रहा है।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप बिना किसी स्वार्थ के दूसरों की सहायता करेंगे, इससे आपको खुशी मिलेगी। आज आपके लिए रिश्ते बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे, फिर चाहे वो रिश्ता आपसे हो या उनसे जिन्हें आप जानते भी नहीं। आपको अपनों के साथ समय बिताने से प्यार का एहसास होगा।
राशि सिंह रोमांस।
आज आपके ऊपर माता-पिता के दबाव के कारण शादी को लेकर घबराहट रहेगी। बाहरी दबाव से बचें और अपने अंदर की सुनें। अंततः माता-पिता को अपनी भावनाओं से अवगत और आकर्षित करने में आप सफल होंगे और आपके माता-पिता को भी पछताना नहीं पड़ेगा। आज आप खुश रहेंगे।
राशि सिंह करियर।
आज के दिन यदि आप चिकित्सा के क्षेत्र में हैं तो पाएँगे कि आप वैकल्पिक चिकित्सा की ओर अपना रुझान बढ़ता हुआ पा रहे हैं। आपका ध्यान उन विकल्पों की ओर भी है जिनमें वैकल्पिक चिकित्सा भी शास्त्रीय चिकित्सा के समान ही रोचक है। आपको अपने सभी विकल्पों को खुला रखना चाहिए।
राशि सिंह फाइनेंस।
यदि आपका अपना व्यापार है तो आज यात्रा करनी पड़ सकती है। हालाँकि आपको कोशिश करनी चाहिए कि आपके व्यापारिक रिश्ते अच्छे बने, लेकिन शायद उम्मीद के मुताबिक फ़ायदा न हो। आपकी व्यापार लेन देन में थोड़ी देर भी हो सकती है। वक्त का इंतज़ार करें, चीज़ें स्वतः ठीक हो जाएँगी।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आपके अच्छे मूड और आत्मविश्वास के कारण आपके स्वास्थ्य में बढ़ोतरी आएगी।
इसमें खुशियाँ और आत्मविश्वास अहम भूमिका निभाएँगे। आप शारीरिक व मानसिक तौर पर स्वस्थ महसूस करेंगे। ऐसे कार्य करें जिससे आपका मूड अच्छा रहे और आप अच्छा और मज़बूत महसूस करें।
राशि कन्या ओवरव्यू।
अगर आज आपसे किसी सामाजिक कार्य के लिए मदद मांगी जाए तो किसी भी हालत में पीछे ना हटें। इससे जरूरतमंदों को मदद तो मिलेगी ही, आपको भी बहुत संतुष्टि मिलेगी। आगे बढ़ें और इस अनुभव का मज़ा लें।
राशि कन्या रोमांस।
यदि आप विवाहित हैं तो अपने जीवन साथी के साथ, अन्यथा अपने मित्र या परिवार के किसी सदस्य के साथ मस्त हो जाएँगे। आपकी सामाजिक गतिविधियाँ मनोरंजन से भरपूर रहेंगी। अपनी चिंताओं एवं कार्यों के दबाव को पीछे छोड़कर भरपूर मनोरंजन करने के लिए निकलें।
राशि कन्या करियर।
आज शायद आप किसी प्रोफेशनल से मिलेंगे जो कि आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लाएगा। इसलिए आपको उनकी सलाह को बहुत ध्यान से सुनना चाहिए और उनके अनुभवों से बहुत कुछ सीखना चाहिए। साथ ही अपने व्यावसायिक ज्ञान को भी बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। अच्छी सलाह और व्यावसायिक ज्ञान दोनों से अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाएँ।
राशि कन्या फाइनेंस।
आज विदेश से आपको लाभ मिलने के संकेत हैं। यदि आपने विदेशों में निवेश किया है अथवा विदेश से किसी अच्छे समाचार की प्रतीक्षा है तो आपकी इच्छा पूरी होगी। खुशखबरी मिलेगी। सितारे आपके पक्ष में हैं। सकारात्मक विचार बनाए रखें।
राशि कन्या हेल्थ।
आज आप अच्छा महसूस नहीं करेंगे। दुर्भाग्यवश आप खुद को आलसी और हतोत्साहित महसूस करेंगे। आपको पता है कि जिम जाना चाहिए, परंतु आप जाएँगे नहीं। ध्यान रखें कि आप अपना ध्यान रखें कि आप अच्छा खाएँ, अन्यथा आपकी तबीयत गिरी सी महसूस होगी। आप कल से फिर व्यायाम करना शुरू कर देंगे।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज कुछ कीमती सामान खोने का डर है। आज अपनी चाबियों और ज़रूरी सामान को संभाल कर रखें। अगर आप अपने सामान को यहाँ वहाँ रख देंगे तो बाद में आपको ही परेशानी होगी, इसलिए इसे नियत स्थान पर ही रखें।
राशि तुला रोमांस।
अगर आप अपने अकेलेपन से ऊब चुके हैं तो आज अपनी किसी दोस्ती को रिश्ते में बदलते देख सकते हैं, जो प्यार और भरोसे से लबालब होगा। फिर भी दोनों एक दूसरे की राय और शर्तों से अच्छी तरह से वाकिफ हो लें।
राशि तुला करियर।
सॉफ्टवेयर के क्षेत्र में काम करने वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन शुभ है। आपको अपने प्रोजेक्टों की देरी पर जो खीज हो रही थी, उसका सही कारण आज समझ में आएगा। आज सभी प्रोजेक्टों को पूरा करने की कोशिश करें।
राशि तुला फाइनेंस।
आज आर्थिक मामले में लाभकारी दिन है। आज पैसे की आवक है। यह होशियारी से किसी व्यावसायिक लेन देन से हासिल हो सकता है या फिर पहले किसी निवेश से।
जैसे भी हो, आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए आज का दिन शुभ है।
राशि तुला हेल्थ।
आज आप बच कर रहें। ज्यादा तनाव और टेंशन से ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। दिमाग को ठंडा रखें और ज्यादा टेंशन ना लिया करें। आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर आपको शुगर की समस्या होगी तो आपको ज्यादा कसरत करनी पड़ सकती है।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज शायद आप खुद को अपनी इच्छाओं और जिम्मेदारियों के बीच झूलता हुआ पाएंगे। एक तरफ आप सामाजिक समारोह में बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहेंगे और दूसरी तरफ आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप अपना काम भी समय पर पूरा करें। ये संतुलन बनाए रखना तो कभी भी आपकी परेशानी थी ही नहीं, तो फिर देर किस बात की है? सबको खुश रखें।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आज का प्यार आपकी जिंदगी को बदल सकता है। आपकी जिंदगी जोश से भर जाएगी। अपने नए पार्टनर के साथ आनंद करने के लिए घूमने का प्लान बनाइए। ये प्लान एक दूसरे को जानने के साथ-साथ दोनों को नजदीक लाने में सहायक होगा। इसके साथ किसी रोमांटिक दोस्त के साथ रहने से आप अपनी बात बिना संकोच कह सकेंगे, जो कि आपकी रोमांस भरी जिंदगी को और ऊंचाई दे सकते हैं।
राशि वृश्चिक करियर।
आज उन छात्रों के लिए खुशी का दिन होगा जो इंजीनियरिंग या सीए की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। आप अच्छे से परीक्षा देंगे और परिणाम भी अच्छे आएंगे। आपको कोई ये नहीं कह पाएगा कि आपने अच्छे से पढ़ाई नहीं की है।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
अगर आप जेवर संबंधित काम करते हैं तो आपको आज फायदा होगा और आपका काम फलेगा। सारे विकल्पों को खोजें व अपने काम को बढ़ाएं। आप अपनी विक्रय राशि को भी बढ़ा सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें कि कुछ अपने बुरे वक्त के लिए बचा कर रखें।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आप कुछ दिनों से ज्यादा व्यस्त चल रहे हैं, इसलिए अब आराम करने का समय है। आप बिना बात छोटी चीजों के लिए भाग दौड़ न करें, वरना परेशान हो सकते हैं। आप तैयार रहें और पिक्चर देखें, तभी आपका शरीर भी ठीक रहेगा।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज शाम आपको अपने कीमती सामान को लेकर थोड़ा डर लग सकता है, जिसके कारण आप पहले से कुछ कदम उठाएं। आज चोरी होने के संकेत हैं, इसलिए सावधान रहें। आज रात अपने घर के खिड़की दरवाजे ठीक से बंद करके रखें। आपको सलाह दी जाती है कि किसी अजनबी को अपने घर में ना घुसने दें।
राशि धनु रोमांस।
तत्काल पैदा हुई गलतफहमियों एवं विवाद से आज आपको निराशा होगी। इन निराशा भरे विचारों को झटक दें, क्योंकि ये एक छोटे समय के लिए है। आपका कर्तव्य है कि शांत चित्त हों व विवादों में न उलझें, क्योंकि विवाद से आप दोनों के बीच की निराशा एवं दूरियां ही बढ़ेंगी। आप अपने विचारों को अपने साथी के समक्ष रखें।
राशि धनु करियर।
आत्मविश्वासी व मेहनती लोगों के लिए काम की कोई कमी नहीं है। इन विशेषताओं के कारण आप विषम परिस्थिति में भी आसानी से काम कर सकेंगे। आज कठिन परिस्थिति में भी आसानी से काम करने की इच्छा के चलते आप अपनी योजनाओं को समय पर पूरा कर सकेंगे।
आपकी ताकत व विश्वास आपको बहुत आगे ले जाएगा।
राशि धनु फाइनेंस
आज आपको लगेगा कि आपकी संस्था आपको काम के सिलसिले में विदेश भेजना चाह रही है, हालाँकि आप थोड़े हिचक रहे हैं, पर बेहिचक विदेश जाने की तैयारी करें। विदेश में निवेश संबंधी आपका कोई भी कामकाज फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। जो काम अभी शुरू होने वाले हैं, सब आपकी मेहनत का सही फल देंगे।
राशि धनु हेल्थ
आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं। आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं, मगर कोई अच्छी खबर मिल जाने के बाद मानसिक तनाव कम हो जाएगा, जिसकी वजह से आप अच्छा महसूस करेंगे। अपने अच्छे स्वास्थ्य का आनंद उठाते हुए व्यायाम और ताजी हवा का भी लुत्फ उठाएँ।
राशि मकर ओवरव्यू
अगर आपको लग रहा है कि आपके परिवार के सदस्यों के बीच कोई तनाव चल रहा है तो आपको उस समस्या को जड़ से उखाड़ फेंकने की कोशिश करनी चाहिए। रिश्तों के बीच कड़वाहट पैदा न होने दें। आज आप पूरा प्रयास करें कि सब परिजन एक दूसरे के साथ प्यार से रहें और एक दूसरे पर भरोसा करें।
राशि मकर रोमांस
आज अपने संबंध के दायरे में आपसी बातचीत पर ध्यान देना होगा। एक दूसरे के सामने खुलकर अपनी इच्छाएँ ज़ाहिर न करने से पहले भी आप दोनों के सामने परेशानियाँ आ गई हैं। बातचीत से आपके संबंध को नई दिशा मिल सकती है।
राशि मकर करियर
अगर आपका अपना व्यवसाय है तो उच्च अधिकारी आपके व्यवसाय को एक नई दिशा देंगे। अगर आज आप अपने उच्च अधिकारियों से अपनी तनख्वाह में इजाफे की बात करने के बारे में सोच रहे हैं तो इस बात को कुछ समय के लिए टाल दें। हो सकता है आज वो आपको मना कर दें।
राशि मकर फाइनेंस
इस वक्त पैतृक संपत्ति से संबंधित मामलों को सामने नहीं लाना चाहिए। ये समय पैतृक संपत्ति के मामले में चर्चा के लिए उचित नहीं है, क्योंकि ये परिवारों को विभाजन के कगार पर ले जा सकता है और परिस्थितियाँ भयावह रूप ले सकती हैं। अतः समय का इंतज़ार करना चाहिए तथा धैर्य से रहना चाहिए।
राशि मकर हेल्थ
तनाव के कारण आपकी दिमागी शांति छिन जाएगी। आप किसी से अपने दिल की बात करें, चाहे वो आपकी मदद करे या न करे। रुकावटें आपको तनाव देंगी, इसलिए चिंता न करें और अपनी परेशानियों को दूसरों से बांटें।
राशि कुंभ ओवरव्यू
आज आपको कुछ नया करने की अपनी इच्छा पर ध्यान देना चाहिए। कुछ नया करने या नया खेल खेलने की तीव्र इच्छा आपके मन में चल रही है। आज समय है ये तय करने का कि आप जो करना चाहते हैं वो कैसे करें। आज अपनी ज़िंदगी से डर को निकाल देना चाहिए।
राशि कुंभ रोमांस।
आज के दिन आप अपने दूर बैठे साथी से मिलने की खबर पाकर रोमांस का अनुभव करेंगे।
अतः साथी से मिलने के लिए खास तैयारियों में जुट जाएँ।
राशि कुंभ करियर।
कार्यक्षेत्र में आज आपको तनाव का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि कोई छोटी सी परेशानी बार बार आपको परेशान कर रही है। आज आपका कंप्यूटर खराब हो सकता है या बिजली जा सकती है। कुछ भी हो, आपका काम तो रुक ही जाएगा। परेशान ना हो, इन परेशानियों पर आपका कोई बस नहीं है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आप अपनी सभी फाइलों को पहले से सुरक्षित कर लें।
राशि कुंभ फाइनेंस।
अपने वाहन जैसे कार आदि के प्रति उचित सावधानी बरतें, क्योंकि चोरी होने की वजह से इन चीजों से आपको हाथ धोना पड़ सकता है। आज आपको अपनी कीमती वस्तुओं की अच्छी प्रकार देखभाल करने की आवश्यकता है, क्योंकि आपकी गलती के बिना भी उसके नुकसान होने या चोरी हो जाने की आशंका है। आप सुनिश्चित कर लें कि आपके पड़ोसी कहीं आपको नुकसान तो नहीं पहुंचाने वाले हैं। यदि आप सतर्क हैं तो आप इस नुकसान से बच सकते हैं।
राशि कुंभ हेल्थ।
आज आप कुछ व्यस्त रहेंगे, आप खुद को भी समय नहीं दे पाएंगे। आप इसे नजरअंदाज न करें, बल्कि 20 मिनट को ऑफिस में ही टहलें जरूर।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपको विदेश से कोई खुशखबरी मिलने के संकेत हैं। अगर आपके दोस्त या परिवार के लोग विदेश में रहते हैं तो ये खुशखबरी उनकी तरफ से आ सकती है। आज वो दिन है जबकि आपको किसी विदेश यात्रा के लिए जाना पड़ सकता है और ये विदेश यात्रा आपको बहुत सी मीठी यादें देंगी।
राशि मीन रोमांस।
आज आप अनावश्यक रूप से गलत, कड़वी बातें न करें। कुछ कहने से पहले सोच लें। आप समझते हैं कि आप अपने साथी के प्रति ज्यादा ईमानदार हैं। शांत रहकर व्यवहार करने से लंबे समय में आप खुद को बचा पाएंगे।
राशि मीन करियर।
अपने काम के बारे में गंभीरता से सोचने का समय आ गया है। अगर आप बिना सोचे समझे अपने काम को बदलते हैं तो हो सकता है आपको इच्छित परिणाम न मिल सकें। आज बहुत से व्यावसायिक मौके आपके रास्ते में आ रहे हैं, लेकिन कोई भी निर्णय लेने से पहले आपको भली प्रकार से सोच लेना चाहिए। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि आप इस मौके को हाथ से न जाने दें।
राशि मीन फाइनेंस।
आर्थिक लेन देन करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है, लेकिन लेन देन में कोई बड़ा जोखिम उठाने के लिए आज का दिन ठीक नहीं है। आज झटपट लाभ उठाने की बजाय धीरे धीरे लेकिन निश्चित होने वाले लाभ का विकल्प चुनिए और इसी आधार पर कोई बढ़िया निवेश चुनिए।
राशि मीन हेल्थ।
कम तनाव की वजह से आज ब्लड प्रेशर भी कम रहेगा, उससे आपको राहत मिलेगी। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी और आप स्वस्थ भी रहेंगे। आज आप जिम भी जा सकते हैं ताकि सेहत लंबे समय तक बरकरार रहे।